नमस्क्राइब दोस्तों स्वागत है आप सभी का योटेक में और आज मैं आपके सामने एक अन्बॉक्सिंग कर रहा हूँ एक बहुत ही प्यारा प्रोड़क्ट यह उन सब लोगों के लिए बहुत यूसफुल है जो गेमिंग करते हैं या पीसी पर बहुत जादा काम करते है यह जो प्रोड़क्ट है यह है एसर का एक वी ए पैनल साइज है तकरीबन बाइस इंच और बहुत ही अफॉर्ड़बल रेट पे मिला है अगर जी एस्ट और बाकी जोड़ों को अगर हम इंक्लूड करें तो तकरीबन तकरीबन यह पढ़ रहा है पाँजार रुपे के आस इनकी जो पिक्चर कॉलिटी होते हो बहुत अच्छी होते इनका इफ्रेश रेट भी कंपारिटिवली अच्छा होता है और कॉंट्रास रेशियो भी अच्छे होते है इसलिए इनके जो अगर आप IPS डिस्प्ले वगरा से कंपेर करेंगे तो आपको कंप्यूटर वगरा के लिए एक पीसी के लिए बहुत अच्छा देखने को मिलता है तो यह एसर का आप देख सकते हैं बाइस इंच का फूल एच्डी एलीडी इसमें लिखा हुआ बड़ी एलीडी नहीं एक्ट्यूटी वीए पैनल है ठीक है ओ लिखा हुआ है लेकिन वह IPS डिस्प्लेय नहीं है ठीक है और अच्छी बात यहां कि इसमें वीव एंगल बगरा जो वीव करने के एंगल से वो सभी आप सेट कर सकते हैं प्रॉपरली ठीक है इंट्रस्टिंग बात यह भी है कि जो पैनल्स होते हैं इस तरह के हम ज़्यादा पैसा इसलिए नहीं डालना चाहते हमको हमेशे आउसे यह लगता है कि आत्ती में घंध ज्यादा होती है और आखों को बहुत नुक्सान करती है तो जो पैनल्स है मैं बात करों पीषी कंछली उता है उनकी अगो प्रेजेंटेशन होता है वह आखों धायँ में तो आउनकों इस भय बहूत ज्यादा दयमेज उताए प्लस जो natural colors हैं, वो monitors में दिखके आते हैं, जो TV बगेरा है, उसमें natural colors दिखके नहीं आते हैं, वो थोड़े enhanced colors होते हैं, तो कई बार आप शायद अच्छे color के चक्कर में आप सही quality मिस कर जाते हो, यह comparison मैंने अलड़ी किया हुआ है, तो इसलिए मैं आपको बता रहूँ, अब यह आपने देखा कि मैंने box निकाल लिया है, और इसको मैं बाहा निकाल रहा हूँ, ठीक है, आप एक चीज़ को हमेशा आदेखे, इसमें एक charger आया है, और charger सा एक छोटा से stand है, और यह देखे मैंने निकाला इसको, यह बहुत ही delicate है, लेकिन इसका weight जादा है, मतलब अगर display है, यह थोड़ी अच्छी quality है, बेटर quality का है, यह देखे, और यह जो size है, यह optimum size है, ना बहुत छोटा कहलाता है, ना बहुत बढ़ा कहलाता है, size तो 14 inch, 12 inch के भी आते हैं, वह बहुत जादा छोटे होते हैं, square monitors भी आते हैं, वह बगवास होता है, तो यह rectangular monitor है, slightly curved है, अच्छा के panels, उन में attachment वगएरा simple है, सिर्फ उसको अंदर insert कर दो चीज़ है, सही है, तो आप देख सकते है, quality बहुत अच्छी है, दोस्तों में आपको बतारों, बहुत ही प्यारी quality है, Acer brand है, मतलब आप local brand थोड़ी नहीं, Acer is the actual brand, तो उसका जो monitor है, तो office के अच्छा होगा, तो यह fit नहीं होगा, तो जो motor वाला हिस्सा है, वो अंदर जाना चाहिए, ठीक है, तो यह देखे, इसको इस तरह से insert कर देना है, और सिर्फ दवाना है, ठीक है, आपको थोड़ा tight feel होगा, तो यह insert हो गया, अब इसमें आपको monitor set करना है, ठीक है, monitor भी simple है, आप इस इसमें एक ही साइट से monitor set हो सकता है, तो उसके कोई दिक्कत नहीं है, इसको polythine से हटा के मैं set कर देता हूँ, और मैं आपको बता रहा था कि इसके जो installation की process है, इसके लिए किसी technical person की ज़रूद नहीं है, कोई भी इंसान इसको install कर से, देखे, मैं ulti side से लगा रहा था तो न मैं सस्ता monitor लेना चाह रहा था, zebronic था, enter था, front tech था, अब ये लोग साल बर की warranty दे रहे थे, इनके monitor पांच आर के से भी कम range में आ रहे थे, लेकिन पंगा ये था कि एक साल तो कोई भी monitor चल जाता है, एक साल के बाद ही अक्सर उनमें problem आती है, अक्सर, तो जब मैंने देख बाकी जो होगा होगा, और तीन साथ आगा monitor चल गया, तो मतलब वो चलेगा, ये टाइसम का मैंने mousepad भी मगाया था, तो इसको आप देख लिए, प्राइस तो इसकी 9999 थी, 999 थी, ठीक है, मतलब 999, 9000 बोल दिया, और ये मिला है, बहुत कम मैं, कुछ 400 रुपे के आसपास, तो ये आप देख सकते है, monitor मैंने चालू कर दिया है, ये मेरे PC है, ये जो मेरा PC है, एक्चुली एक गेमिंग PC है, और इसमें 32GB RAM है, और तकरीबन 1TB के आसपास का इसमें SSD लगा हुआ है, ये Ryzen 5 है, जो gamers ओंगे, वो समझ जाएंगे, प्रोसेसर को, तो ये बहुत ही amazing processor है और ये रहा monitor, बहुत प्यारी quality है इस monitor की, मैं आपको बताना चाता हूँ, आप जरूर इसे purchase कर सकते हैं, और आपका full पैसा वसूल है, Amazon पे sale भी चल रही है, तो आप ले लीजिए, और मुझे उम्मीद है दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आया हूँ, अगर पसंद आ रखें, सोचते रहें, जय हिंद, वन्दे मात्रम,